ओम। सुप्रभात प्रिय विद्यार्थियों, नैतिक शिक्षा की आज इस कक्षा में आप सभी प्यारे बच्चों का स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम पाठ छः प्रार्थना इस कविता को गायन विधि द्वारा गाएँगे, इसके अर्थ को समझेंगे और फिर इसके क्वेश्चन आंसर जो है वो फिर नोटबुक पे करेंगे। तो सभी बच्चों को ये कविता गायन विधि द्वारा आनी चाहिए। ये हमारे विद्यालय की प्रार्थना भी हुआ करती है। तो सभी बच्चे इस कविता को सुन चुके हैं, गा चुके हैं। तो आज भी इस कविता को मेरे साथ गाने की कोशिश करेंगे और फिर उसके अर्थ को समझेंगे और फिर क्वेश्चन आंसर जो है वो हम करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। पाठ छः, प्रार्थना। परमात्मा से प्रार्थना की गई है। भक्त जो है वो भगवान से प्रार्थना कर रहा है। क्या बोल रहा है भक्त भगवान को, आइए हम समझते हैं, जानते हैं इसको। शरण में आए हैं हम तुम्हारी, दया करो हे दयालु भगवन, संभालो बिगड़ी दशा हमारी, दया करो हे दयालु भगवन। न हम में बल है, न हम में शक्ति, न हम में साधन, न हम में भक्ति, तुम्हारे दर के है हम भिखारी, दया करो हे दयालु भगवन। जो तुम हो स्वामी तो हम हैं सेवक, जो तुम पिता हो तो हम हैं बालक, जो तुम हो ठाकुर तो हम पुजारी, दया करो हे दयालु भगवन। सुना है हम अंश ही तुम्हारे, तुम ही हो सच्चे ही तू हमारे, तो सुध हमारी है क्यों विसारी, दया करो हे दयालु भगवन। बुरे हैं जो हम तो है तुम्हारे, जो हम भले हैं तो हैं तुम्हारे, तुम्हारे हो कर के हम दुखारी, दया करो हे दयालु भगवन। प्रदान कर दो महान शक्ति, भरो हमारे में ज्ञान भक्ति, तभी कहलाओगे तापहारी, दया करो हे दयालु भगवन। शरण में आए हैं हम तुम्हारी, दया करो हे दयालु भगवन।
तो ये कविता हमने गायन विधि द्वारा गाई। आइए इस कविता में भक्त ने भगवान से क्या प्रार्थना की है, क्या कहा है। भक्त बोलता है, शरण में आए हैं हम तुम्हारी, हे परमपिता परमेश्वर, हे प्रभु, हे सच्चिदानंद, हे भगवान, हम तुम्हारी शरण में आए हैं, हम तुम्हारे पास आए हैं। दया करो हे दयालु भगवान, क्योंकि आप तो दया करने वाले हैं, इसलिए हम पर दया करो। संभालो बिगड़ी दशा हमारी, दया करो ए दयालु भगवान। बोलता है हमारी बिगड़ी दशा होता है हालत, हमारी जो हालत है वो बिगड़ चुकी है, उसे सुधारो और हम पर दया करो, क्योंकि हे परमेश्वर आप ही दया करने वाले हैं, इसलिए हम पर दया करो। ना हम में बल है, ना हम में शक्ति, ना हम में साधन, ना हम में भक्ति। बोलता हम में बल जो है वो बिल्कुल नहीं है, ना कोई शक्ति है, ना कोई जीने का साधन है और ना कोई हम भक्ति कर पा रहे हैं। तो इसलिए बोलता है हमें ऐसी शक्ति दो जिससे हम ये सब कुछ कर पाएँ। तुम्हारे दर के हैं हम भिखारी, और हम सिर्फ आपके दर के, आपके आपके दर के जो है वो भिखारी हैं। दया करो हे दयालु भगवान, हे दया करने वाले प्रभु, हम पर दया करो। जो तुम हो स्वामी तो हम सेवक। बोलता है अगर हे परमेश्वर आप स्वामी हैं तो हम तुम्हारे सेवक हैं, अर्थात नौकर हैं। तुम पिता हो तो हम तुम्हारे बच्चे हैं। जो तुम हो ठाकुर तो हम पुजारी। अगर तुम बोलता है ठाकुर हो, राजा महाराजा हो तो, तो हम जो हैं तुम्हारे पुजारी बन के रहेंगे। दया करो हे दयालु भगवान, हे दया करने वाले परमेश्वर भगवान जी, हम पर दया करो। सुना है हम अंश ही है तुम्हारे, तुम ही हो सच्चे हितु हमारे। हमने सुना है कि हम एक छोटा सा अंश जो है वो तुम्हारे हैं, तुम ही सच्चे हितु हमारे और तुम ही हमारे सच्चे जो है वो पालन पोषण करने वाले हैं, तो तुम ही हमारा जो है रक्षा करने वाले हैं। तो सुध हमारी है क्यों बिसारी, तो हमें हमें जो है नज़रअंदाज क्यों कर रहे हो हे प्रभु। दया करो हे दयालु भगवान, हे दया करने वाले परमपिता परमेश्वर, मैं आपसे प्रार्थना करता हूँ कि हम सब पर दया करो। बुरे हैं जो हम तो हैं तुम्हारे, जो हम भले हैं तो हैं तुम्हारे। बोलता अगर हम बुरे हैं तो भी परमात्मा तुम्हारे ही हैं, तुम्हारे ही पास आएंगे। अगर हम अच्छे हैं तो भी तुम्हारे ही रहेंगे, तुम्हारे ही पास आएंगे। तुम्हारे होकर हैं हम दुखारी, हम तुम्हारे ही हैं और तुम्हारे होकर हम कभी दुखी नहीं रहना चाहते। इसलिए हे परमात्मा दया करो हम पर, क्योंकि आप दयालु हो। प्रदान कर दो महान शक्ति। बोलता है हमें महान शक्ति जो आपके पास है वो थोड़ी सी शक्ति जो हमें प्रदान करो, हमें दे दो। भरो हमारे में ज्ञान भक्ति, और जो आपके अंदर ज्ञान भक्तियों का ज्ञान का जो भंडार आपके अंदर भरा हुआ है उसमें से कुछ ज्ञान की बातें हमें भी दे दो।
तभी कहलाओगे तापहारी, तभी तुम जो है वो तापहारी, ताप ताप होता है दुख को, हारी होता है दूर करने वाले, तभी तुम दुख को दूर करने वाले माने जाओगे। दया करो हे दयालु भगवान, हे परम परमिता परमेश्वर, तुम दया करने वाले हो, इसलिए हम पर दया करो। ये भक्त ने परमात्मा से प्रार्थना की है। आगे इसके क्वेश्चन आंसर दिए हैं। भक्त भगवान की शरण में क्या पाने आया है? तो आपने पीछे पढ़ा, भक्त भगवान की शरण में जो है वो क्यों आया है? दया पाने के लिए आया है। भक्त भिखारी बनकर भगवान से क्या पाना चाहता है? भक्त भिखारी बनकर जो है वो भगवान से क्या पाना चाहता है? दया पाना चाहता है। भक्त ने भगवान को यहाँ किस रूप में आत्मसमर्पण किया है? भक्त ने यहाँ पर भगवान को स्वामी, पिता और ठाकुर के रूप में आत्मसमर्पण किया है, अर्थात सेवक, बालक और पुजारी के रूप में भगवान के आगे अपना सब कुछ दे दिया है। इस गीत की वे पंक्तियाँ सुनाओ जिसमें भक्त और भगवान का संबंध बताया गया है। तो आपने पीछे पढ़ा है कि भक्त और भगवान का संबंध जो है वो इस बताया गया है। तो वो वो वाली कविता है, जो तुम हो स्वामी तो हम है सेवक, जो तुम हो पिता हो तो हम है बालक, जो तुम हो ठाकुर तो हम है पुजारी, दया करो है दयालु भगवान। भगवान तापहारी कब कहलाएंगे? जब वो महान शक्ति और ज्ञान भक्ति हमें दे देंगे, तब भगवान जो है वो तापहारी कहलाएंगे, अर्थात हमारे दुखों को दूर करने वाला कहलाएंगे। तो ये इसके कुछ पांच प्रश्न हैं जिसको मैंने आप लोगों को समझाया। तो आप इन प्रश्नों को अच्छी तरह से फिर नोटबुक पे लिखेंगे, आपको इनके आंसर जो है वो भेजे जाएंगे। आपने कविता को अच्छी तरह से सुनना है, समझना है और गाने की कोशिश करनी है गायन विधि द्वारा, और फिर क्वेश्चन आंसर खुद बनाने की कोशिश करनी है। फिर नोटबुक पे आप क्वेश्चन आंसर नहीं लिखेंगे, जब मैं आपको क्वेश्चन आंसर सेंड करूँगा, भेजूँगा, वहाँ से आप जो है क्वेश्चन आंसर जो है फिर नोटबुक पे लिखेंगे। तो इसी के साथ हमारा समय यहीं पे समाप्त होता है। आप सभी का दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।